प्रदूषण के खिलाफ जंग में ऐतिहासिक कदम उठाते हुए मंगलवार को दिल्ली की सड़कों पर एक सौ पचास इलेक्ट्रॉनिक बसें उतारी गईं। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इंद्रप्रस्थ डिपो से हरी झंडी दिखाकर उन्हें रवाना किया। इस मौके पर केजरीवाल ने परिवहन मंत्री कौशल गहलोत समेत वरिष्ठ अधिकारी के साथ I P depot से राजघाट डिपो तक ई बस में सफर किया। दिल्ली सरकार ने घोषणा की है कि छब्बीस मई तक कोई भी यात्री ई बसों में मुफ्त सफर कर सकता है। वही सफर के अनुभवों की सेल्फी साझा कर यात्री न केवल ई वी क्रांति का हिस्सा बन सकते हैं, बल्कि इनाम में आईपैड भी हासिल कर सकते हैं। कहा कि छब्बीस मई तक सभी के लिए इलेक्ट्रॉनिक बसों में सफर फ्री है। एक महीने में परिवहन बेड में एक सौ पचास इलेक्ट्रॉनिक बसें और शामिल की जाएगी। दिल्ली वासियों की सुविधा के लिए छह सौ से सात सौ अतिरिक्त सी एन जी बसें भी उतारी जाएंगी। प्रदूषण के खिलाफ जंग में यह बहुत बड़ी शुरुआत है। दावा किया गया है कि दस साल में कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन उत्सर्जन में तीन पॉइंट तीस लाख टन की कमी आएगी। अब दिल्ली के बेड़े सात हज़ार दो सौ बसें होंगी, जो कि दिल्ली के इतिहास में सर्वाधिक वृद्धि है। इस दौरान केजरीवाल ने सेल्फी प्रतियोगिता शुरू की है। उन्होंने कहा है कि आपकी ही बसें हैं, इसमें खूब सफर करें। अपील की है कि बस के अंदर एक सेल्फी लेकर उसे पोस्ट या पोस्ट कोई भी तीस जून तक कर सकता है। सेल्फी प्रतियोगिता के तीन विजेताओं को आईपैड दिया जाएगा। यह प्रतियोगिता सेल्फी यह प्रतियोगिता सोशल मीडिया पर चलाई जाएगी। पोस्ट की गई सेल्फी पर सर्वाधिक लाइक और शेयर किए जाने वाले तीन प्रतिभागियों का चयन किया जाएगा। उन्हें दिल्ली सरकार की तरफ से इनाम के तौर पर आईपैड दिया जाएगा। दिल्ली परिवहन निगम मुख्यालय के पास इंद्रप्रस्थ डिपो परिसर में आयोजित किया गया है। समारोह के मुख्य अतिथि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल दोपहर बारह बजे कार्यक्रम स्थल पर पहुंचे। इस मौके पर परिवहन मंत्री कौशल गहलोत, मुख्य सचिव नरेश कुमार समेत वरिष्ठ अधिकारी भी पहुंचे। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.